नमस्कार दोस्तों, मैं अमरनाथ कुमार। abdul को बदनाम करने के बाद ही किसी का रोजी रोटी चलता है, propaganda करता है। इस देश में कई ऐसे लोग हैं जो abdul को बदनाम करते हैं, abdul को गालियां देते हैं और abdul के सहारे अपना रोटी चलाते हैं। मैं पटना के फेमस खान सर की बात कर रहा हूं। चैनल चलाता है यूट्यूब पे, बच्चों को पढ़ाने का काम करता है। तो सबसे पहले तो वो खान सर है नहीं, फेक आदमी है, हिंदू है, नाम रखा खान सर, क्योंकि मुस्लिमों का सिंपैथी हासिल कर सके, मुस्लिमों को भी अपने चैनल के साथ जोड़ सके। और पता ही है आपको कि मुस्लिम एकजुट होकर चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, किसी का भी या अगर करना चाहे तो उस चैनल को कहां से कहां बढ़ा देते हैं। तो इसलिए उसने अपना नाम रखा खान सर। सारे मुस्लिमों ने उसके चैनल को सब्सक्राइब किया। अब भाजपा का दबाव है, आपको पता ही है कि रेलवे के समय उसकी गिरफ्तारी हुई थी और भागा हुआ था। जब पटना में जो रेलवे के कारण स्टूडेंट ने ट्रेन को आग लगा दी थी, उस समय इसका नाम आया था कि इसने स्टूडेंट को भड़काया। उसके बाद से ये चैनल पर वीडियो बहुत कम बना रहा है। इसका मेन चैनल था खान GS Research Centre, जिसमें 20 मिलियन के करीब सब्सक्राइबर है। अब इसने एक अलग खान सर के नाम से चैनल खोला है, दोनों चैनल है, इस पे पढ़ा रहा है और इस वाले चैनल पे भी पढ़ा रहा है, उस पे भी पढ़ा रहा है, लेकिन abdul को बदनाम जरूर कर रहा है। इस वीडियो को जरा ध्यान से सुनिए क्या कह रहा है।
abdul भाई चलिए। संधि पीछे पड़े होंगे ना, कुछ संधि ऐसी होती हैं समास वगैरह में एक ही चीज के दो अर्थ होते हैं, सुने कि नहीं? ऐसे समास होते हैं सब, द्वंद्व समास बोलते हैं ना। द्वंद्व समास एक ही चीज के दो अर्थ होते हैं, उसी को ना बोलते हैं जी। तो उसमें होता है ना एक तो, सुरेश ने जहाज उड़ाया, मतलब सुरेश जहाज उड़ाया, द्वंद्व समास में। अब बस इसका नाम चेंज करिए, abdul ने जहाज उड़ाया, सब देखिए लेकिन अंतर हो जाएगा। सुरेश ने जहाज उड़ाया मतलब उड़ाया, और abdul ने जहाज उड़ाया मतलब भड़काया।
abdul जहाज उड़ाया यानी बम से उड़ाया। अरे मूर्ख, abdul तो मिसाइल बनाता है। abdul कलाम आजाद ने मिसाइल बनाया, एटम बम बनाया, जाके पोखरण में परमाणु विस्फोट किया। मेरे कई ऐसे abdul दोस्त हैं जो हवाई जहाज उड़ाते हैं, पायलट हैं। कई ऐसे जो दोस्त हैं जो इंजीनियर हैं, मेरे साथ ही मेरे काम करते हैं, हवाई जहाज के इंजीनियर, एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियर। कितने abdul डॉक्टर, सारे के सारे पढ़े लिखे विद्वान हैं।
ये abdul को बदनाम कर रहा है। अब आप सोच सकते हैं कि इस खान सर में, जो तथाकथित खान सर है, इसमें और वो जो सनातनी हिंदू जो भगवा वस्त्र में रोज गालियां निकालते हैं गांधी को, मुस्लिमों को, उसमें क्या फर्क है? चाहे साध्वी प्रज्ञा सिंह हो, चाहे यति नरसिंहानंद हो, चाहे कोई भी हो, वो जो उचक के बैठे हुए हैं, और इसमें कोई अंतर नहीं है, दोनों सेम है, दोनों नफरत फैलाते हैं, दोनों नफरत फैला के अपना रोजगार चलाते हैं। अब इसको इस चैनल को बढ़ाना था जिसमें डेढ़ मिलियन के करीब सब्सक्राइबर है, तो इसमें हिंदुओं को भड़काया, abdul के खिलाफ बोला जिससे हिंदू भड़क जाए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। यही तो चल रहा है। गलती इसकी भी नहीं है, न्यूट्रल रहने वाले का चैनल नहीं बढ़ता है। मैं ये भी देख रहा हूं, जो न्यूट्रल रह के बात करता है, जो सच्चाई लिखता है, जो सच बोलता है, उसका चैनल कभी ग्रो नहीं करता। अब मेरा ही ले लीजिए, चार हजार नौ सौ आठ सब्सक्राइबर, वीडियो में कोई कहीं कमी नहीं होती, सच्चाई लिखता हूं, देश के साथ हूं, देश के लोगों के साथ हूं, सरकार के खिलाफ डट के खड़ा हूं, सरकार की हर गलत नीतियों का सामने लाता हूं जनता के बीच कि ये गलत हो रहा है, सरकार के खिलाफ, गलत कामों के खिलाफ, पूरे सरकार के खिलाफ नहीं। लेकिन उसमें क्या होता है, जितने भी सनातनी है तथाकथित राष्ट्रवादी, उनको लगता है कि मेरे खिलाफ बोलता है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहा है। बहुत सारे लोग किए हुए थे, पंद्रह हजार के करीब पहुंच गया था, वो अनसब्सक्राइब करके भाग गए। और दूसरे लोग इसलिए सब्सक्राइब नहीं करते कि क्यों करना है इसका, ये भी अगर खान सर अपना नाम रख लेता तो कर लेते, ये भी अगर propaganda करता, रोज दिन गाली देता राहुल गांधी को, तब कर लेते, अगर ये लालू यादव को गाली देता तब कर लेते, ये अखिलेश यादव को गाली देता तब कर लेते, ये मायावती को गाली देता तब कर लेते। तो ये सनातनी करेंगे नहीं। हाँ, कल से मोदी मोदी करना शुरू कर दूं तो एक दिन में लाख दो लाख पहुंच जाएगा सब्सक्राइबर का चैनल। तो मैं खान सर पे आ जाता हूं। आप लोग ध्यान से इसके किसी भी लेसन को देखना, ऐसे नहीं जो जनरल बातें करता है वीडियो में उसकी बात नहीं करो। जब कहीं पढ़ा रहा है, किसी चैप्टर पे, किसी टॉपिक पे पढ़ा रहा है, तो उस पर ध्यान से सुनना और फिर समझने की कोशिश करना और फिर रिसर्च करना। बहुत सारे गलतियां मिलेगी इसके पाठ में। सिर्फ propaganda करना है, ये सुपरमैन तो है नहीं, सुपर वुमेन तो है नहीं कि हर विषय में महान हो गया, ऐसा नहीं है। ये भी यूट्यूब पे वीडियो देखता होगा, किताब में कहीं से रिसर्च करता होगा और उसके बाद आके दस मिनट का लेक्चर दे देता है। टॉपिक में मात्र दो तीन दो मिनट से ज्यादा का कुछ होता नहीं है, आके दस मिनट का एक वीडियो दे दिया।
लोगों को लगता है वाह खान सर, वाह खान सर, वाह खान सर। अरे पढ़ाओ, कोई मना नहीं किया है, अच्छी बात है, पैसे कमाना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन किसी धर्म को बदनाम करके, किसी जाति को बदनाम करके, लोगों के बीच अफवाह फैला के पैसा कमाना गुनाह है। तुम्हें अल्लाह माफ नहीं करेंगे, तुम्हें अगर कोई गॉड है दुनिया में तो वो माफ नहीं करेंगे। मैं आप सब लोगों को यही बता रहा हूं कि देखिए किस तरह से ये प्रोपेगेंडा करके चैनल चला रहा है। बाकी आपके ऊपर है कि आपको इसके चैनल के साथ जुड़े रहना है या इसके चैनल को और ग्रो करना है या इसके चैनल को आगे बढ़ाना है। वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करके रखें जिससे आने वाले वीडियो का अपडेट मिलता रहे। मैं भी तो कह रहा हूं चैनल सब्सक्राइब करें तो कर लीजिए अगर अच्छा लगा है तो। मैं तो नहीं लड़ाता, hindumuslim नहीं करता, लेकिन आप नहीं करेंगे मुझे मालूम है। क्यों करना, इसने प्रोपेगेंडा तो किया नहीं, तो क्यों करना। Thank you. जय हिंद, जय भारत।